चलो बेटा, <clears throat> जो हमारा some basic concept in chemistry था उसका एक लास्ट टॉपिक भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। वैसे ये टॉपिक आप लोग फिजिक्स में पढ़ोगे, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा आप लोगों को आइडिया दे देता हूँ इस टॉपिक के बारे में भी। तो ये टॉपिक में हमारा स्टार्ट होता है कहाँ से, कि मेज़रमेंट इन chemistry. कि chemistry में हम लोग मेज़रमेंट कैसे करते हैं। तो बेटा इसके अंदर कोई भी मेज़र जो फिजिकल क्वांटिटी होती है वो दो पार्ट से मिलकर बनी होती है, एक होती है न्यूमेरिकल वैल्यू, एक होती है यूनिट। और ये जो न्यूमेरिकल वैल्यू होती है ये एक्सपेरिमेंटली काउंट की जाती है, ठीक है ना, एक्सपेरिमेंटली काउंट की जाती है। और एक्सपेरिमेंटली काउंटिंग मेजरमेंट के अंदर अगर कोई अनसर्टेनिटी आ जाती है, ठीक है ना, ड्यूरिंग मेजरमेंट के टाइम पे कोई अनसर्टेनिटी वहाँ पे आ रही है, तो उस अनसर्टेनिटी के लिए हमारे पास दो रीज़न हो सकते हैं। एक तो स्किल ऑफ द ऑब्जर्वर, ठीक है ना, कि मेज़र करने वाले इंसान की स्किल कैसी है, कितना एक्यूरेटली वो मेज़र कर सकता है, ठीक है ना। सेकंड थिंग कि लिमिटेशन ऑफ मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, हर एक इंस्ट्रूमेंट की अपनी एक लिमिट होती है कि वो किस स्केल तक किसी मैटर को जो है मेज़र कर सकता है। तो इन दो चीज़ों की वजह से जो अनसर्टेनिटी आती है फिजिकल क्वांटिटी मेजरमेंट के टाइम पे, ये दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, skill of the observer and the limitation of measuring instrument. Clear? तो हमारे पास दो तरीके हैं एक्सप्रेसिंग द अनसर्टेनिटी को एक्सप्रेस करने के लिए। एक तरीका तो ये है कि जो भी मेजर्ड वैल्यू आपके पास है उसके अंदर हम क्या करें, plus minus one, plus minus one notation को क्या कर दें, लगा दें वहाँ पे, या तो प्लस कर दें या फिर माइनस कर दें, ठीक है ना भाई। जिस भी, जिस भी सब्सटेंस या मैटर की हम लोग मेजरमेंट कर रहे हैं, ठीक है ना, हो सकता है वो हमारी स्किल की वजह से या, या फिर मैं ये कह सकता हूँ कि लिमिटेशन ऑफ इंस्ट्रूमेंट या इंस्ट्रूमेंटल एरर की वजह से तो प्लस माइनस में क्या हो सकता है, कम या ज़्यादा हो सकता है मेजरमेंट, ठीक है। सेकंड मेथड क्या है कि हम सिग्निफिकेंट फिगर के बारे में हमें नॉलेज होना चाहिए। चार रूल्स पढ़ते हैं हम यहाँ पे chemistry में। सबसे पहला रूल यही कहता है कि all non zero digit are significant. अगर किसी भी डिजिट में, किसी भी नंबर में कोई जीरो नहीं है प्रेजेंट, तो वो सारे नंबर क्या हैं, सिग्निफिकेंट है। जैसे यहाँ पे है 6.324, तो यहाँ पे क्या देख रहे हो आप लोग कि सारे के सारे नंबर सिग्निफिकेंट है, कोई भी जीरो नहीं है। तो कितने नंबर है, 1 2 3 4, तो 4 सिग्निफिकेंट फिगर। 7.92 में कितने सिग्निफिकेंट हो गए, 3, 1.2 में कितना हो गया, 2। सेकेंड रूल ये कहता है कि अगर zero appearing at a beginning of a number is not significant, अगर जीरो नंबर से पहले लगी हुई है या डेसिमल से पहले लगी हुई है तो उसका कोई सिग्निफिकेंट नहीं मान के चलेंगे हम। जैसे यहाँ पे जीरो कहाँ है, नंबर के बाद है, तो कितनी सिग्निफिकेंट है मेरे पास, 3 और 2, यानी 2 सिग्निफिकेंट फिगर। यहाँ पर भी जीरो पहले है नंबर से, कोई सिग्निफिकेंट नहीं है उसका, तो 1 और 8 यानी 2 सिग्निफिकेंट फिगर। सिमिलरली थर्ड वाले में 1 सिग्निफिकेंट, लास्ट वाले में 3 सिग्निफिकेंट फिगर।
थर्ड रूल ये कहता है कि अगर जीरो दो नंबर के बीच में हो तो वो क्या हो जाएगी, सिग्निफिकेंट। भाई वन जीरो वन है आपके पास, एक सौ एक, अगर जीरो को मैं बीच में से निकाल दूं तो क्या बच गया, ग्यारह, ठीक है ना। तो जीरो जब नंबर के बीच में आ जाए तो उसका क्या होगा, सिग्निफिकेंट होगी वो, उसकी कोई ना कोई वैल्यू होगी, ठीक है ना, उसको हम नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। इसी रूल में और करके मैं जोड़ रहा हूँ एक रूल और, फोर्थ रूल भी आप इसको कह सकते हो कि जीरो अगर end of a number that include a decimal point is significant, अगर एंड में जीरो लगी हो तो वो क्या होगी, सिग्निफिकेंट होगी हमारे पास, ठीक है। तो फर्स्ट रूल क्या बताया कि सभी नॉन जीरो डिजिट सिग्निफिकेंट होगी। जीरो अगर नंबर से पहले है तो कोई सिग्निफिकेंस नहीं होगा उसका, जीरो अगर मिडल में है नंबर्स के तो उसको वो सिग्निफिकेंट होगी, अगर एंड में लगी हुई है तो भी वो सिग्निफिकेंट होगी। उसके बाद आपके पास जो आपको क्लियर होना चाहिए कि एंड वाले में कुछ एग्जाम्पल्स हम लोग यहाँ पे कर लेते हैं जिससे आपको ज़्यादा अच्छे से क्लैरिटी होगी। जैसे मिडल में यहाँ पे जीरो है six point zero two three, तो इसका सिग्निफिकेंस है फोर सिग्निफिकेंट। यहाँ पे भी जीरो दो नंबर के बीच में है, थ्री सिग्निफिकेंट। यहाँ पे जीरो क्या है, दो नंबर के बीच में भी है और एंड में भी जीरो है, तो एंड वाले जीरो का भी और मिडल वाले जीरो का भी दोनों सिग्निफिकेंट होंगे, तो कितने हो गए, चार सिग्निफिकेंट फिगर। यहाँ पे सारे जीरो क्या है, एंड में है, ठीक है ना, तो सारी की सारी सिग्निफिकेंट होंगी, यानी दो और तीन पाँच, पाँच सिग्निफिकेंट फिगर यहाँ पे है। फिफ्थ रूल क्या कहता है कि if a number end in zero, ठीक है ना, but these zeros are not to the right side of a decimal point, then they may or may not be significant. अगर जो जीरो हमारे पास एंड में लगी हुई है, अगर वो जीरो डेसिमल के बाद नहीं है, अभी डायरेक्ट नंबर है सिक्सटी फाइव हंड्रेड, तो ये सिग्निफिकेंट हो भी सकती है और नहीं भी। जैसे इस नंबर के अंदर दो भी सिग्निफिकेंट हो सकती है, तीन सिग्निफिकेंट फिगर भी हो सकती है और चार भी हो सकती है। कैसे? अगर मैं इस नंबर को लिखूँ six point five into ten to power three, तो इक्वल किसके हुआ, sixty six thousand five hundred के। तो यहाँ पे कितनी सिग्निफिकेंट फिगर है मेरे पास, सिर्फ दो ही सिग्निफिकेंट है। हम टेन की पावर्स को सिग्निफिकेंट में काउंट नहीं करेंगे क्योंकि इनके लिए हम स्पेसिफाइड कुछ टर्म्स यूज करते हैं, जैसे ten to power minus one के लिए deci, centi, milli, micro, nano, pico, femto, atto, ये सब आप नाइन टेंथ में पढ़ चुके हो, ठीक है। अगर मैं इसको six point five zero into ten to power three करूँ तो मेरे पास कितनी सिग्निफिकेंट बन गई, तीन। अगर मैं six point five zero zero into ten to power three की फॉर्म में लिखूँ तो कितनी सिग्निफिकेंट फिगर बन गई यहाँ पे, चार सिग्निफिकेंट फिगर बन गई, ठीक है। ये आपको क्लियर होने चाहिए चारों के चारों रूल। उसके बाद नेक्स्ट है साइंटिफिक नोटेशन। तो साइंटिफिक नोटेशन में हम लोग क्या करते हैं, किसी भी नंबर को एक्सप्रेस करते हैं n into ten to power n की फॉर्म में।
अब ये जो पावर में एन है वो प्लस माइनस कुछ भी हो सकता है, एनी इंटीजर, प्लस माइनस कोई भी इंटीजर हो सकता है, ठीक है ना। और एन की वैल्यू कहाँ से कहाँ लाई करती है, वन टू नाइन के बीच में लाई करती है, ठीक है ना। A number with at least a single non zero digit to the left of the decimal point, ठीक है ना। डेसिमल पॉइंट के लेफ्ट में जो वैल्यू आएगी वो वन टू नाइन के बीच में लाई करेगी, जिसको हम क्या बोलेंगे, साइंटिफिक नोटेशन। फॉर एग्जाम्पल ये जो वर्ड है देखो टेन की पावर कितनी भी हो सकती है, इंटीजर है twenty three, six point zero two three into ten to power twenty three, यहाँ कितने सिग्निफिकेंट हो गए चार, three point zero four in five into ten to power two में कितने हो गए three, two point seven nine eight इसमें कितने हो गए फोर, ठीक है ना, फोर सिग्निफिकेंट फिगर। तो किसी भी नंबर को n into ten to power n की फॉर्म में लिखना, जैसे मेरे पास यहाँ पे ही एक नंबर दिया होता सिक्सटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो इसको मैंने क्या किया, इस, इस फॉर्म में लिखा n into ten to power n की फॉर्म में, कैसे बन गया six point five into ten to power three, तो ये इसका क्या बन गया, साइंटिफिक नोटेशन बन गया। साइंटिफिक लैंग्वेज में किसी भी नंबर को लिखना का तरीका क्या है, n into ten to power n, जहाँ पे स्मॉल एन प्लस माइनस कोई भी इंटीजर हो सकता है, और कैपिटल एन आपके पास क्या होगा यहाँ पे वन टू नाइन जो है डेसिमल से पहले उसकी वैल्यू जो है वन टू नाइन तक ही हमें लेनी है, तब उस नंबर को कन्वर्ट करना है in the n into ten to power n की फॉर्म में। एक यहाँ पे आपको कैलकुलेशन पता होना चाहिए। अगर आपके पास एडिशन के एग्जाम्पल दिए हो, जैसे six point two three, two point one, one point seven one two, और वो बोलते हैं इन सभी को ऐड करो, तो सभी को जब हम ऐड करेंगे तो मेरे पास कितना आएगा ten point zero four two. तो एक्चुअली में आंसर क्या होगा, साइंटिफिक आंसर क्या होगा इसका, टेन पॉइंट जीरो होगा। क्यों होगा टेन पॉइंट जीरो? मैंने टेन पॉइंट जीरो तक ही क्यों लिया, फोर टू को क्यों छोड़ दिया? क्योंकि तीनों नंबर्स में जिनको हमने ऐड किया उसमें सबसे कम least number of decimal places, always see the least number of decimal places. Decimal के बाद किसके अंदर लिस्ट नंबर है 2.1, पॉइंट के बाद 1, ठीक है ना, पॉइंट के बाद एक ही सिग्निफिकेंट फिगर है, इसलिए मैंने पॉइंट के बाद एक ही सिग्निफिकेंट फिगर यहाँ पे लिया जीरो, ठीक है ना, टेन पॉइंट जीरो। उसी तरह से सब्सट्रैक्शन में अगर आपके पास कोई भी नंबर दे दे कि इसमें से two point seven zero six को सब्सट्रैक्ट करो, तो आपके पास सब्सट्रैक्शन के बाद क्या आएगा thirteen point six one five five, लेकिन एक्चुअली में आंसर कितना होगा, अब यहाँ पे भी मुझे डेसिमल के बाद देखना है, सबसे छोटा नंबर कौन सा है, ये वाला है two point seven zero six, तो इसमें डेसिमल के बाद कितने सिग्निफिकेंट है, तीन सिग्निफिकेंट, तो मुझे थ्री सिग्निफिकेंट फिगर तक ही आंसर लेना है, ठीक है। लेकिन मल्टीप्लीकेशन के केस में आपको क्या देखना है, दो नंबर्स का मल्टीप्लाई किया गया है, आपके पास आंसर आया twelve point eight one four two, तो इसका आंसर साइंटिफिक क्या होगा, ट्वेल्व आंसर होगा। क्यों होगा ट्वेल्व? क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन के केस में आपको क्या देखना होता है, सीधा लिस्ट प्रिसिशन टर्म और लिस्ट सिग्निफिकेंट फिगर वैल्यू। जिस नंबर में सबसे कम सिग्निफिकेंट फिगर वैल्यू प्रेजेंट होगी वही आपको लेना है। जैसे इसमें यहाँ पे सिग्निफिकेंट फिगर कितनी है, फोर, यहाँ कितनी है, टू, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, सबसे कम सिग्निफिकेंट फिगर किसमें है, इस नंबर में है, तो टू सिग्निफिकेंट फिगर तक ही आंसर लूंगा, वन टू ट्वेल्व। उसी तरह डिवीजन 5.2765 का आपने 1.25 से डिवाइड किया तो आंसर आया 4.2212। लेकिन साइंटिफिक आंसर क्या होगा, साइंटिफिक यानी प्रिसिशन टर्म, जो लीस्ट प्रिसिशन टर्म मुझे यहाँ पे देखना है। तो आप देखो कि आपके पास लीस्ट सिग्निफिकेंट फिगर कितनी है, यहाँ पे 1.25 में 3 सिग्निफिकेंट फिगर है, लेकिन हमारे पास न्यूमरेटर में 1 2 3 4 5, 5 सिग्निफिकेंट फिगर है, तो डेनोमिनेटर में सिग्निफिकेंट फिगर कम है, तो यानी मैं 3 सिग्निफिकेंट फिगर तक ही आंसर देखूंगा। यानी एडिशन और सब्सट्रैक्शन में मुझे least number of decimal place देखना होता है आंसर लिखते हुए, और मल्टीप्लिकेशन और डिवीज़न में मुझे लीस्ट सिग्निफिकेंट फिगर वैल्यू देखनी होती है। साइंटिफिक नोटेशन में नंबर को मुझे n into ten to power n की फॉर्म में लिखना होता है, जहाँ पे स्मॉल एन कोई भी इंटीजर हो सकता है प्लस माइनस, और जो कैपिटल एन है वो क्या है, डेसिमल से पहले जो वैल्यू होगी उसकी 1 से लेकर 9 के बीच में जो है वो 1 टू 9 तक लाई कर सकती है। और सिग्निफिकेंट फिगर के हम लोगों ने 4 रूल पढ़े। यही एक छोटा सा टॉपिक था जिसको मैं निगलेक्ट करने की सोच रहा था कि आप लोग खुद भी कर सकते हो, नहीं तो आप फिजिक्स में भी पढ़ोगे इसको डिटेल में बेटा, फिजिक्स में ज़्यादा डिटेल में आप लोग पढ़ोगे, लेकिन chemistry में इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन चलो आप लोग एक बार इसको देख लेना, ठीक है। ओके बेटा, तो ये चैप्टर आप लोगों का यहाँ पे बिल्कुल 100% अब ख़त्म हो जाता है, कुछ भी नहीं बचा इसके अंदर, ठीक है। तो कल से हम लोग जो है थर्सडे से we will start the new chapter that is atomic structures. So be ready for that one. Okay, thank you, thank you very much.